हाय गाइज अपनी हर बड़ी एक्सक्लूसिव खबरों के लिए A to Z news live channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें। हाँ साथ में बेल आइकन भी दबाएँ। पशुओं की सुरक्षा के लिए केंद्र और राज्य सरकार भले ही दावे कर रही है, लाखों इंतजाम किए जा रहे हैं और लगातार निर्देश जारी किए जा रहे हैं, लेकिन इस गलतफहमी में आप जी रहे हैं तो इसकी हकीकत को भी जान लीजिए। यह जो तस्वीर आप देख रहे हैं, बिहार की राजधानी पटना को महुआ से जोड़ने वाली रोड में रानी पोखर की है। प्रत्येक सप्ताह के मंगलवार के दिन यहाँ खुलेआम मवेशी मेला का आयोजन किया जाता है और न्यूनतम दस हजार से लेकर डेढ़ लाख रुपए तक यहाँ पशुओं की कीमत होती है, जिसके खरीदार बिहार के विभिन्न जिलों एवं गांवों के ग्राहक ही नहीं होते हैं, बल्कि पड़ोसी राज्य यूपी और झारखंड से भी लोग इसे खरीदने आते हैं। यह गारंटी नहीं कि यहाँ जो मवेशी बिक रही है वह किसी बधशाला में नहीं पहुँचती हो। बताया जाता है कि यहाँ पहुँचने वाले कई ऐसे खरीदार भी होते हैं जो इन पशुओं को खरीदकर ऊँची या नीची कीमत लगाकर सीधे सीधे बधशाला पहुँचा देते हैं। लाजमी है कि ऐसे में सरकार की सख्ती एवं निगाहबानी काफ़ी ज़रूरी हो जाती है। किसानों एवं पशुपालकों का मानना है कि सरकार को रानी पोखर के इस मेले को सरकारी दर्जा दिया जाना चाहिए, ताकि यहाँ बिकने वाले हर पशुओं पर सरकार तथा उसके अफसरों की लगातार निगाहबानी होनी चाहिए तथा किसानों एवं पशुपालकों को उचित दाम पर पशुओं की खरीद सुनिश्चित हो सके। बताया जाता है कि राजधानी के इस रोड को जोड़ने वाली इस सड़क पर सप्ताह के उस दिन जब यहाँ पर मेला का आयोजन किया जाता है, लगातार यातायात में बाधा उत्पन्न होते रहती है। अफसरों की गाड़ियाँ भी इस होकर के गुजरती है। बताया तो यह भी जाता है कि कई राजनेताओं को भी इसकी खबर है, बावजूद इसकी सरकार एवं वरीय अधिकारी के स्तर पर इसकी सुधि लेकर तथा इसे आवश्यक मानदंड के अनुरूप कार्रवाई करने के बाद सरकारी मवेशी मेला का दर्जा नहीं दिया जाना भी कई सवालों को जन्म देता है। इस मामले में यहाँ दलालों की भी सक्रियता काफ़ी देखी जाती है। हमने भी एक कथित दलाल से बात करने की कोशिश की तो वह भी कुछ बताने से इनकार कर जाता है। A to Z news live के लिए प्रवीण कुमार सिन्हा, पटना, बिहार।
हेलो दोस्तों, गांव से शहर तक की हर बड़ी व एक्सक्लूसिव खबरों के लिए आप अपने पसंदीदा channel A to Z news live dot com को लाइक, शेयर एंड फॉलो करें।